सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का EASYPREP पर। उम्मीद कर रहे हैं आप सब लोगों की तैयारी बहुत ही बेहतरीन चल रही होगी। डियर स्टूडेंट, जैसा कि आप जान रहे हैं class 10th के लिए या class 10th से जुड़ी सभी जानकारियां अब आपको EASYPREP यूट्यूब चैनल पर देखने को मिल रही है। इसी कंटिन्यूशन में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा bseb यानी बिहार बोर्ड 10th क्लास का जो सिलेबस होता है उसमें मैथमेटिक्स में आपको क्या-क्या पढ़ना होता है, और इस सिलेबस एनालिसिस के अंदर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जब एग्जामिनेशन पेपर को आप देखते हैं तो किस पर्टिकुलर चैप्टर से लगभग कितना परसेंटेज या लगभग कितने क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं। वो सारा एनालिसिस आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। मैंने कहा सबसे पहले अगर हम लोग बात करें मैथमेटिक्स के लिए, हम इस वीडियो में मैथमेटिक्स की ही चर्चा करने वाले हैं। तो आप देखिए यहां पर वास्तविक संख्या जो आपके चैप्टर्स होंगे वो कौन-कौन से रहेंगे, वास्तविक संख्याएं, बहुपद, दो चर वाले रेखिक समीकरण युग, युग्म, द्विघात समीकरण, समांतर श्रेणियां, निर्देशांक ज्यामिति, त्रिभुज, वृत्त रचनाएं, त्रिकोणमिति का परिचय, त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन, सांख्यिकी और प्रायिकता, ये आपके वो चैप्टर हैं जो आपको अपनी बुक के अंदर देखने को मिलेंगे। हमने इसको टोटल छह पार्ट में डिवाइड कर दिया है इनके कैटेगरी के बेसिस पर। अब आप इनके परसेंटेज या Weightage को देखिए यहां पर, तो जो वास्तविक संख्या है बेटा उसमें लगभग 8 से 12% का Weightage मेन पेपर में आपको देखने को मिलता है, जबकि ये अपने आप में सिर्फ एक सिंपल चैप्टर, एक सिंगल चैप्टर ही और कुछ भी नहीं है, तो काफी अच्छा Weightage है। फिर हमने बहुपद, दो चर वाले रेखिक समीकरण युग्म, द्विघात समीकरण और समांतर श्रेणियां, इन चार चैप्टर को मिला दिया। जब चार चैप्टर को हमने मिला दिया तो इनसे हमारे पास में जो Weightage हमें देखने को मिला वो 16 से 21%, अच्छा खासा Weightage है। लेकिन चैप्टर भी आप देख सकते हैं चार द्विघात समीकरण के अंदर कोई भी द्विघात समीकरण देखिए उसको, इसके मूलों के बारे में आपसे जानकारी पूछी जा सकती है। अगर हम लोग बात करें दो चर वाले रेखिक समीकरण युग्म में जो चर होते हैं उनकी वैल्यू आपसे फाइंड करने के लिए बोला जा सकता है। बहुपद या समांतर श्रेणी की अगर मैं बात करूं तो वहां पर आपको एन व पद फाइंड करने को बोल सकता है, प्रथम एन पदों का योग ज्ञात करने को बोल सकता है। ये ऐसे क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट होते हैं। फिर आ जाते हैं बेटा नेक्स्ट सेगमेंट के ऊपर, निर्देशांक ज्यामिति, त्रिभुज, वृत्त रचनाएं। इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो त्रिभुज, त्रिभुज और वृत्त जो है वो अपने आप में काफी अच्छा Weightage रखते हैं, पर फिर भी चारों को अगर हम लोग मिला दें तो 20 से 25% का Weightage आपको वहां पर पेपर के अंदर देखने को मिलता है। वृत्त, त्रिभुज, इनसे जुड़ी बहुत सारी ऐसी थ्योरम्स होती है, प्रमेय होती है जो एग्जाम में आपसे प्रूफ करने के लिए भी आ जाती है और उससे जुड़े बहुत सारे क्वेश्चन आ जाते हैं जिनको आपको सॉल्व करना होता है। तो अपने आप में काफी इंटरेस्टिंग है। कुछ बच्चे जो शुरू से इस पर पकड़ नहीं बना पाते उनके लिए टफ हो जाता है, लेकिन अगर आप शुरू से पकड़ बना के रखते हैं तो ये सब इंटर रिलेटेड है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ है और बहुत बेहतरीन कॉन्सेप्ट बनाकर आप लोगों को देता है। अब अगर हम लोग बात करें यहां पर अगले ट्रिग्नोमेट्री, जिसको आप त्रिकोणमिति का परिचय या त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, ट्रिग्नोमेट्री और उसके एप्लीकेशन की चर्चा यहां पर हो रही है। इसका भी अच्छा खासा Weightage आप देख सकते हैं, 18 से 23% तक का Weightage है। ये Weightage भी बहुत ज्यादा है दो चैप्टर के लिए।
यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री यानी त्रिकोणमिति की जो आइडेंटिटीज होती है उनके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है, कुछ प्रूफ करने के लिए आ जाता है, कोई वैल्यू फाइंड करने के लिए आ जाता है। इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है, जब आप ऊपर की क्लासेस में जाते हैं तो इसके अंदर और डिटेल में पढ़ते हैं। यहाँ पर जो अनुप्रयोग है वहाँ पर कुछ सिचुएशन दे देता है, एक बिल्डिंग दे देगा, टावर दे देगा, मीनार दे देगा, वहाँ से जब आप किसी को देख रहे हो तो कितना कोण बन रहा है, अवनमन कोण, उन्नयन कोण, इनसे जुड़ी जानकारी आपको देकर वहाँ से कोई भी आपसे अननोन वैल्यू पूछ सकता है। उसके बाद में हम बात करते हैं वृत्तों की, वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन। दो चैप्टर ये आपके पास में 11 से 16 परसेंट का Weightage रख रहे हैं। अपने आप में काफी अच्छा Weightage है और बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, जिसको टू बड़े अच्छे से आता होगा वो यहाँ पर गोला, अर्धगोला, शंकु, बेलन, इन सब के पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन के बारे में जानकारी बड़ी आसानी से दे सकते हो आप। तो यहाँ से भी काफी अच्छे क्वेश्चन आते हैं। ये वाले सेगमेंट तो ऐसा है कि जैसे क्रिएटिव क्वेश्चंस भी आपके सामने आ जाते हैं। वो बोल देगा आपके पास में एक आयताकार शीट है जिसको फोल्ड करके आपने बेलन बनाया, तो बताओ बेलन का आयतन क्या होगा। तो यहाँ थोड़ा सा आपको सोचना पड़ता है कि हो क्या रहा है क्वेश्चन के अंदर। फिर उसके बाद में आता है स्टैटिस्टिक्स यानी सांख्यिकी, प्रोबेबिलिटी यानी प्रायिकता। प्रायिकता अपने आप में बड़ा इंटरेस्टिंग होता है। स्टैटिस्टिक्स यानी सांख्यिकी जो है वो कैलकुलेशन होता है, तो वहाँ पर अच्छी खासी कैलकुलेशन देखने को मिलती है। यहाँ पर आपकी समझ को चेक किया जाता है। इसका भी आप देख सकते हैं 10 से 15 परसेंट का Weightage है। तो ओवरऑल जो 100 परसेंट है उसका हमने जो लास्ट पेपर्स हैं उनके एनालिसिस के बेसिस पर यह कंप्लीट कहानी बनाई है। तो आपको पता होना चाहिए कि अगर आप class 10th की तैयारी कर रहे हैं तो किस पर्टिकुलर टॉपिक से या किस पर्टिकुलर चैप्टर से कितना Weightage आपसे पूछा जा रहा है। मेरे ख्याल से इतनी बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी, इसमें किसी भी तरह का कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। आइए अब इसी बात को हम लोग पाई चार्ट की मदद से सीखने की कोशिश करते हैं। देखिए मैंने बताया था कि कलर कॉम्बिनेशन से थोड़ा आइडिया लग जाता है। जैसे ये वाला सेगमेंट है, इसका कलर सबसे ज्यादा है, 18 से 24 परसेंट आपको ये देखने को मिल रहा है, ये 20 से 26 परसेंट देखने को मिल रहा है, ये 16 से 22 परसेंट आपको देखने को मिल रहा है। तो ये सेगमेंट्स कौन कौन से हैं? निर्देशांक ज्यामिति, त्रिभुज, वृत्त, रचनाएँ, ये ऐसे सेगमेंट है जहाँ पर आपको 20 से 26 परसेंट बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा है। त्रिकोणमिति का परिचय और त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग 18 से 24 परसेंट आपको देखने को मिल रहा है। 16 से 22 परसेंट बहुपद, दो चर वाले रेखिक समीकरण युग्म, द्विघात समीकरण, समांतर श्रेणियाँ, ये आपको 16 से 22 परसेंट देखने को मिल रहा है। तो ये Weightage देखने से हमें क्या पता चलता है? हमें ये पता चल जाता है पहली चीज तो कौन सा चैप्टर किसके साथ में क्लब होके एक यूनिट तैयार कर रहा है। बहुत सी बार बच्चा सोचता है सर ये पढ़ लेता हूं, ये छोड़ देता हूं, ये पढ़ लेता हूं, ये छोड़ देता हूं। नहीं, ऐसा मत करो। ये तीनों तो बहुत ज्यादा जुड़े हुए हैं ये एक दूसरे से, और इसमें भी काफी कुछ मुझे इसका रोल देखने को मिलता है, इसलिए हमने इन चारों को एक साथ रख दिया। तो आपको यहाँ से यह पता चला कि किस चैप्टर को किसके साथ रखना है और किस चैप्टर का कितना Weightage होता है। अब आप जब तैयारी करें तो इस बात का ध्यान रखिए, पहली चीज तो हम हर बच्चे को यह कहेंगे कि यदि आप पूरी मैथमेटिक्स को बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ लेते हैं तो मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, किसी भी कंडीशन में बेटा आप एग्जाम में खराब परफॉर्म नहीं कर सकते हो। बस जरूरी है कि उन चीजों को बेस्ट तरीके से आप पढ़ो। EASYPREP आप लोगों के लिए class 10th की तैयारी इसीलिए लेकर आया क्योंकि ये एक ऐसी क्लास है जहां से आप, कुछ बच्चे polytechnic entrance exam के लिए जाते हैं, कुछ बच्चे इलेवंथ क्लास में जाएंगे जहां से आईआईटी जेईई की तैयारी करेंगे, कुछ बच्चे नीट को टारगेट करेंगे, हो सकता है बहुत सारे बच्चे कॉमर्स बैकग्राउंड में जाए, मतलब जिस भी बैकग्राउंड में आप जाओ तो इस बेस को, इस फंडामेंटल को लेकर जाना पड़ता है। ये एक ऐसी क्लास है जहां पर अगर आप अच्छा परफॉर्म करेंगे तो आगे के आपने नेक्स्ट स्टेप के लिए जो बेस रहेगा, जो फंडामेंटल रहेगा, जो आपका फाउंडेशन रहेगा, बड़ा मजबूत रहने वाला है। इसीलिए EASYPREP आपको बोलता है कि अगर class 10th की तैयारी करनी है तो आप EASYPREP के साथ जुड़ जाइए। एक जुलाई से आपका लाइव बैच स्टार्ट हो रहा है जिसके अंदर आपको कंप्लीट सिलेबस आपकी class 10th का, जिसमें थ्योरी हो या फिर अगर मैं आपको कहूं कि सर एग्जाम्पल हो, अनसॉल्व्ड क्वेश्चन हो, एक्सरसाइज हो, प्रश्नावली जो आपको दी जाती है, उन सबको पूरा सॉल्व करवाया जाएगा। पिछले सालों में जो क्वेश्चन पूछे गए उनको सॉल्व करवाया जाएगा, पीडीएफ नोट्स दिया जाएगा, एग्जाम से जुड़े मॉक टेस्ट करवाए जाएंगे, एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो सॉल्व करवाए जाएंगे, प्रॉपर एनालिसिस दिया जाएगा। मतलब पूरी वो गाइडेंस जिसकी मदद से आप ये समझ पाए कि एग्जाम में किस तरह का एनवायरनमेंट होता है और एग्जाम में कैसे बेस्ट परफॉर्म करना है, वो सारी चीजें हम आपको बताने वाले हैं। और बात आती है कि सर ये सारी चीजें आप कैसे हमें सॉल्व करवाएंगे या फिर कैसे हमें बेस्ट परफॉर्म करवाएंगे, तो मैंने कहा ये वो टीम है जो सबसे अनुभवी टीम है। तो इसीलिए हम लोग बोलते हैं यदि आप अपने एग्जाम की तैयारी, अपनी परीक्षा की तैयारी सबसे अनुभवी टीम के साथ करना चाहते हैं तो आज ही EASYPREP एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए और उसके स्टोर पर जाकर आप class 10th का कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें लाइव क्लासेस जो है वो फर्स्ट ऑफ जुलाई से स्टार्ट होने वाली है। इसमें हम मैथ्स और साइंस का कंप्लीट सिलेबस करवाने वाले हैं। ये जो आप आ, class 10th का कोर्स देख रहे हैं ये अभी ऑफर में आपको सिर्फ फोर नाइनटी नाइन रुपीज में मिल जाएगा। अगर कोई बच्चा ऐसा है जो इसके साथ पॉलिटेक्निक भी करना चाहता है तो बेटा फाइव नाइनटी नाइन में class 10th और पॉलिटेक्निक दोनों आपको करवाया जाएगा। आरंभ बैच के नाम से class 10th का बैच मिल जाएगा और आरंभ प्लस के नाम से आपको class 10th प्लस पॉलिटेक्निक का बैच मिल जाएगा। यदि इससे जुड़ी किसी भी तरह की कोई जानकारी आपको चाहिए, आपके दिमाग में किसी भी तरह का कोई डाउट आ रहा है, तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर सेवन जीरो one four six three nine three one eight के ऊपर कॉल कर सकते हैं और जो भी आपके दिमाग में क्वेरी आ रही है उसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो में हमने Google Form भी फिल कर रखा है, मतलब डिस्क्रिप्शन में Google Form भी रख रखा है, आप उसे भी फिल कर सकते हैं। हमारी टीम आपको जरूर अप्रोच करेगी। थैंक यू सो मच। यदि आपके दिमाग में कोई भी डाउट रहता है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर लिख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में।